चंडिगड में सुभा से रुख रुख कर वो रही बुन्दा बांधी के बाद एकदम से जमाज्चम बारिश शुरू हो गई है इस बारिश के दौरान ओले भी गिर रही है जिसके वजह से तापमान में गिरावत आ गई है भी चंडिगड पुलिस ने बारिश को देखते हुए एडवाईजरी जारी की है पुलिस ने लोगों को अपने वहान स्लो चलाने, दूसरी के वहान पर पानी ना छड़कने आगे वाले वहानों से गुरी बिनाये रखने और पार्किंग लाइट ओन करने जैसे सुझाब दिये है पहारों में बरखबारी होने के वजह से मैदानी इलाकों में बारिश के रूप में इसका असर दिख रहा है आज शहर का धिखतम तापमान 17 डिगरी सेल्सियस और न्यूतम तापमान 9 डिगरी सेल्सियस रहने की संभावना है मौसम के इंजर के नुसार अगले 5 दिन तर शहर का मौसम बदलता रहेगा किसे दिन बारिश होगी तो किसे दिन सर्फ बादल चाहे रहेंगे धिखतम तापमान 20 डिगरी सेल्सियस दर्श किया गया जो समाने से एक डिगरी कम था यूतम तापमान 10 डिगरी सेल्सियस दर्श किया गया जो समाने से दो डिगरी ज्यादा रहा पुरे दिन में करीब एक दूरू बारिश होई मौसम विभाव के निसार आज भी शहर में बादल चाहे रहेंगे और दुनाबानी फो सकती है कल शहर में बादल चाहने की संभावना है लेकिन बारिश की संभावना बहुत कम है दिन में हलकी धूप निकल सकती है इस दौरान अधिक्तम तापमान 99 डिग्री सेल्सियस और नियूतम तापमान 6 डिग्री सेल्सियस तक डल्श किया जा सकता है खराब मौसम के चलते शहीद भवगत सिंग इंटरनाशनल एरपोर्ट से बुधवार को साथ फ्लाइट को रद करना पड़ा वहीं एक फ्लाइट निर्धारित समय से लेट रही आपको बता दें कि इंटरनाशनल एरपोर्ट के सीई ओ राकेश सहाई ने बताया कि विजिविल्टी कम होने के कारण सुभा के समय बाली उडाने रद रही वहीं दिन की कुछ फ्लाइटें देरी से उड़ी रद होने वाली उडानों में दिल्ली, मुंबई, जैपुर और लखनव के उडाने रही और देरी से उड़ने वाली उड़ानों में हैदरबाद, दिल्ली, लखनव, चन्य, बेंगलियूरू, मुंबई, गोवा, जैपर, श्रीनगर, एहंदबाद, अफोई गत्ता की उड़ाने शामिल हैं वहीं विजिबिल्टी कम होने के कारण आज भी सुभा साथ मजे तक कोई भी उड़ान नहीं उड़ पाई